Hello friends, welcome and welcome back to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग हमेशा की तरह बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो चलिए आज फिर से मैं आ गई हूँ आपके मुश्किल से मुश्किल काम को आसान करने के लिए। तो बिना किसी देरी के देख लेते हैं आज की सबसे पहली टिप। तो देखिए, जब कभी भी हमको सब्जी बनाना होता है सोयाबीन का, तो क्या करते हैं कि उसको भिगाते हैं गर्म पानी में। लेकिन आपने कभी देखा है कि आप जब उसको जब अच्छे से ये सोख हो जाता है तब आप उसको ना निचोड़ेंगे तो इसमें से बहुत ही ज़्यादा झाग वाला पानी निकलता है। ये जो पानी होता है ये बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल होता है। तो आप इसको क्या करें कि दो तीन बार इसको इसी प्रोसेस से करके और सारा जो इसके अंदर का झाग है ना उसको ज़रूर निकालें, क्योंकि ये जो झाग होता है ना ये केमिकल होता है। आज के डेट में कोई ऐसी चीज़ नहीं बनी है जो विदाउट केमिकल की बनी हो। तो आप इस प्रोसेस को ज़रूर करिएगा जब कभी भी आप सोयाबीन की सब्ज़ी बना रहे हो। मैं होप करती हूँ कि टिप आपको अच्छी लगी होगी। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो देखिए, यहाँ पे सरसों की तेल की बॉटल है और कई घर अभी भी ऐसे हैं जहाँ पे थोड़ी सी फैसिलिटीज़ नहीं है, जहाँ पे वो तेल के बॉटल का ही इस्तेमाल करते हैं, उनके घर में ऑयल डिस्पेंसर नहीं होता है। तो ये उनके लिए टिप है कि अगर आप भी इस्तेमाल करते हैं तेल की बॉटल तो आप टिश्यू पेपर को इस तरीके से फोल्ड कर लें और फोल्ड करने के बाद आप इसको छोटा सा ऊपर कट लगा लें। अच्छा, आप सिंगल टिश्यू पेपर मत लीजिएगा, दो लीजिएगा टिश्यू पेपर, ताकि इसकी जो लेंथ विड्थ हो ना अच्छी हो और वो अच्छे से तेल को एब्जॉर्ब करे। तो देखिए, हमने इसको कट करके छोटा सा एक होल बना लिया है। अब अब क्या करना है कि इस टिश्यू पेपर को इस बॉटल के मतलब टॉप में डाल देना है, यानी कि कैप के पास। अब जब कभी भी आप इसका इस्तेमाल करेंगे ना तो ये जो ऑयल है वो टपक करके नीचे नहीं गिरेगा, जिससे कि आपका जो सरफेस है वो भी गंदा नहीं होगा और तेल की बॉटल भी साफ रहेगी। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो देखिए, यहाँ पे हमने मॉस्किटो कॉइल ले लिया है और अभी सर्दी जाने वाली है, फिर भी मॉस्किटो थोड़ा बहुत दिखते ही हैं। तो आप सोने से पहले अगर आप चाहते हैं कि थोड़ी सी आप मॉस्किटो कॉइल जलाएं और वो उतनी ही जल करके बुझ जाए, तो आप इसके ऊपर ना इस तरीके का एल्यूमिनियम का जो फॉइल पेपर होता है वो रैप कर सकते हैं। आप देखेंगे कि जैसे ही आप जहाँ तक रैप किए रहेंगे ना, मॉस्किटो कॉइल वहीं तक जलेगी और वहाँ तक जल करके ये बुझ जाएगी। इससे देखिए दो फायदे होंगे, एक तो मच्छर भाग जाएंगे, साथ के साथ जो आपकी हेल्थ है वो भी इफ़ेक्ट नहीं होगी। तो होप करती हूँ कि टिप अच्छी लगी होगी। बढ़ती हूँ नेक्स्ट टिप के तरफ। तो देखिए, कई बार क्या होता है कि नेल रिमूवर नहीं होता है, है ना, कभी कभी ख़त्म हो जाता है, तो उस टाइम पे बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है कि नेल पेंट को रिमूव कैसे करें। तो देखिए, अगर आपको बहुत ही ज़्यादा कहीं अर्जेंट में जाना हो तो आप इस तरीके से उसी नेल पेंट पे दूसरा नेल पेंट लगा लें और मुश्किल से एक दो सेकंड छोड़ने के बाद आप कॉटन ले लें और कॉटन की हेल्प से आप इसको रगड़ेंगे ना तो ये बहुत ही अच्छे से बिल्कुल क्लीन हो जाता है। आपको यकीन नहीं है ना तो आप करके देखिएगा, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं इसके। तो देखिए, हमने जो अंगूठे का नेल्स था उसका तो हमने नेल पेंट हटा दिया। सिमिलरली आप सारे नेल पेंट अपने अच्छे से रिमूव कर सकते हैं। तो है ना ये बहुत कमाल की टिप।
चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो देखिए, जब हम ड्राई फ्रूट्स लेकर के आते हैं तो नॉर्मली क्या होता है ना कि बच्चों को काजू, बादाम ये सब चीज़ें अच्छी लगती हैं। कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनको ना किशमिश नहीं अच्छी लगती और कई बार रखा रखा ना ये ख़राब होने लगता है। तो इसको ख़राब होने से बचाने के लिए क्या करें कि इसमें थोड़ी सी हल्दी, मतलब एक चुटकी के बराबर हल्दी डाल दें और इसके बाद से इसको अच्छे से मसल मसल करके इसको मिक्स कर लें। अच्छा, अगर आपको लगता है कि हमने तो इसमें हल्दी डाल दी और इसका टेस्ट थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं आपके सामने इसको खा के भी दिखाऊंगी। ये बहुत ही मतलब जैसा किशमिश लगता है ना, बिल्कुल सेम वैसा ही लगेगा, कोई इसमें डिफरेंस नहीं होता है इसके टेस्ट में। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए, जब कभी भी आप कद्दू लेकर के आएँ तो कई बार क्या होता है ना कि कद्दू बहुत ही बिग साइज़ का होता है और हमारे घर में होते हैं मेंबर दो से तीन, है ना, और बच्चे तो ऐसे ही नहीं खाते। तो आप क्या करें कि जो बचा हुआ पार्ट है ना, एक बना लें और एक बचे हुए पार्ट पे आप जो एल्यूमिनियम की फॉइल पेपर होती है ना, उसको लगा दें। इससे क्या होगा कि इसको इस तरीके से रैप करके रखेंगे तो इसमें किसी भी प्रकार के बैक्टीरियाज उत्पन्न नहीं होंगे और साथ के साथ ये ख़राब भी नहीं होगा। है ना, ये भी बहुत कमाल की टिप। अगर आपको टिप अच्छी लग रही है ना तो प्लीज़ कंजूसी ना करें, वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब भी करें। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो देखिए, यहाँ पे हमने ग्लास का लिड ले लिया है और कई बार क्या होता है ना कि अगर आप इसको रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो इसमें प्रॉब्लम नहीं आती इतनी ज़्यादा, लेकिन कभी-कभी अगर आप इसको ना जैसे कि कभी-कभी इस्तेमाल करते हैं तो इसमें दिक्कतें आती हैं, इसमें ना रस्ट पकड़ने लगता है। जैसे ये जो पेच है ना, यहाँ पे भी पकड़ता है, साथ के साथ जो लिड का कॉर्नर है, मतलब जो एजेस हैं, उसमें भी पकड़ता है रस्ट। तो आप इसको इससे बचाने के लिए क्या करें कि इस पर नेल पेंट लगा सकते हैं, जो आप नेल्स पे लगाते हैं नेल पेंट। अच्छा, अगर आपका नेल पेंट ट्रांसपेरेंट होगा तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं है तो आप घर में जो भी आप इस्तेमाल करते हैं उसका यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो मेरी एक व्यूअर्स हैं जिन्होंने पूछा था कि नॉन स्टिक के जो पैन्स होते हैं उनकी साफ़ सफाई कैसे की जाए। तो देखिए, बहुत ही सिंपल सा तरीका है, आपको इस पर कोई ब्रश नहीं मारना, कोई स्क्रॉच ब्राइट नहीं मारना, मतलब इसको बिल्कुल पानी से मैं आपको साफ़ करने का तरीका बताऊंगी जो कि बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो देखिए, सबसे पहले क्या करना है कि इसमें हमने पानी डाल देना है एक गिलास के आसपास। अब गैस को ऑन करना है और गैस पे इसको चढ़ा देना है। आप देखेंगे कि दो से तीन मिनट के आसपास ही ये बहुत ही अच्छे से गर्म हो जाएगा। जैसे ही ये गर्म हो जाए, इसमें थोड़ा सा जो विम लिक्विड बार होता है ना, वो डाल दीजिएगा, थोड़ा सा, बिल्कुल आधा चम्मच के आसपास। और बस इसको डालने के बाद आपको इसको छोड़ देना है, बिल्कुल अच्छे से उबलने देना है। अगर आपको लगे कि अभी भी गंदगी रह सकती है तो स्पैचुला लेकर के आप थोड़ा-थोड़ा इसे हल्का-हल्का रब कर दीजिए। अच्छा, कोशिश यही करिएगा कि आप वुडन के जो स्पैचुलाज होते हैं उन्हीं का इस्तेमाल करिएगा, स्टील का बिल्कुल भी मत करिएगा, नहीं तो क्या होता है कि इसमें खरोच लगने की वजह से ये ख़राब होने लगता है। तो देखिए, यहाँ पे अच्छे से ये पानी उबल रहा है। बस हमें इतनी ही प्रोसेस की ज़रूरत है, इससे ज़्यादा करने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। ये इसी से बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाएगा। देखिए ये जो पानी है ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, तो आपके जितने भी कपड़े ग्रीसी हैं उनको इसमें डाल सकते हैं। ये जो पानी है ये गर्म है और साथ के साथ इसमें विम लिक्विड बार भी है, जो अच्छे से जो तेल है कपड़े में लगा हुआ या फिर जो भी गंदगी है अच्छे से उसको रिमूव कर देगा। तो देखिए हमने यहाँ पे इस नॉन स्टिक से सिर्फ पानी को निकाला हुआ है और बस इसको अच्छे से स्पॉन्ज करके आपको रख लेना है। तो नॉन स्टिक बर्तन का ना रख रखाव बहुत ही ज़्यादा आसान है, ऐसा कोई बहुत ही तीर मारने वाली बात नहीं है। अगर छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखते हैं आप तो आपके नॉन स्टिक बर्तन कभी भी ख़राब नहीं होंगे। बस कोशिश यही करिएगा कि इसके ऊपर किसी भी प्रकार का स्क्रॉच ब्राइट या फिर तार का जो जूना होता है वो बिल्कुल नहीं मारना है आपको। अगर आप इन सब चीज़ों का खास ख्याल रखेंगे तो कभी भी ख़राब नहीं होगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी हिट कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलती हूँ मैं कल की वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.